हेलो दोस्तों नमस्कार आज हम जिस पोड़र के बारे बात कर रहे हैं वो है आपके सॉकेट्स के बारे में स्कॉाइट ड्राइब सॉकेट्स स्कुंट्राइब शॉक्त्स क्यों बूलते हैं या आपने कभी झाफ पर सॉकेट जरूर देखे होंगे या इस टाइप कंगे ब्लैक वाले सॉकेट देखें हों या इस टाइप के कुछ आगर बिट ूट लगए हुए कुछ रोता है क्राइब शॉक्त्स सॉकेड फोलने के लिए भी इसका यूज होता है तो आगे बढ़ते हैं पहले यह ले लेते हैं देखिए सॉकेट जब भी खड़िते हैं तो आपने ऐसे कहीं देखा होगा इस सब सामान के साथ या कुछ इसमें से कोई ने कोई आइटम देखा होगा ये सॉकेट देखे होंगे और या 3x4 या 1x4 या 1-inch square drive या सुनने को आता है रहे चेक्ट, एक्स्टेंसर वार, उन्वर्सल सॉकेट, हैक्सविट सॉकेट तो यह सब चीजे सारी सुनने को आती है तो इस सब को हम समझेंगे और एक एक के बाद समझेंगे एक इस तरीके से क्या होता है तो आपन लेजिए कि मालज़े यह इतने टाइप के फार्ष्टनर्स होते हैं जो कि एक चीजों को आपस में जोरते हैं जिसे स्क्रू हो गया, नट वल्ट हो गया या इस टाइप की चीज़ है अब एक जांपल में यह सॉकेट ले लिया क्या मैं इस इस सॉकेट सब को खोल पाऊंगा नहीं ख वह यहां से पुलेंगे तो वह सब चीज इसको आप आपको दिखाता हूं जो सबसे इंप्रोटेंट है त्यांति है स्कॉाइर्ट्राइव. यह है यहां पर राइज़े । । । इसमें points बहुत सारे होते हैं, तो points के बारे में हमस्ता है। तो यह ज़्यादा जरूरिये है। तो 1, 2, 3, 5... सबसे जरूरी है इसके लिए एक जामपल ले लेते हैं जैसे इंडिया में बने तो इंडिया में बने तो चाइना में बने तो इसको इंटरनेशनल गवर्ण करती है जैसे कि आपको अपने मोवाइल चाइन होता है जैसे मोवाइल का मेरे फिल है यह पिन हरा जो इसके बराबर का सी टाइप का होगा उस फोन में लग जाएगा उसी तरीके सिस्पें यह इर फोन का जanned mejor परकार ने उनिवर्शली डिजाइन किया हो गест। फो इसमें यह सॉकेट का पार्ट पीछे वाला पार्ट है ट्राइब वाला अगर उसका जो लेंथ है वह भी अगर 1 by 4 इंच हो और उसका जो विर्थ है वह भी 1 by 4 इंच हो तो वह कहलाता है 1 by 4 इंच स्कॉर्ण ट्राइब इस तरीके से बहुत दूर तक जाता है, चार इंची तक जाता है, यानि इतने बहुत बढ़े ड्राइब का सब्सक्राइब, चार इंची लंबा, तो एक सब्सक्राइब के बनावर साइज का भी होता है. तो हम इसको और समझते हैं, आप गोलें कि इतने ड्राइब के हमें ज़रूत क्या है, यह विल्कुल वैसा ही है, कि मान के चलिए कि अगर दो लोगों को कहीं जाना है, उसके लिए बाई की बैटर है, जादा से जादा कार, दो लोगों के लिए बस नहीं बनाया जा सकता, जा और यह इंप्रीजिंग ओर में है, आप देखो कि वन इंची को हाफ करोगे, तो आजाएगा वन बाई टू, वन इंची को हाफ करोगे तो आजाएगा वन बाई फोर, यानि यह क्वार्टर है, यह हाफ है, यह एक है, यह एक और इसके बीच में, जो 75 होता ना, एक रुपय इसके बीच करी में बाई पॉर्सपय से बीच को बाई को हाफ कर राता थावता है, इन दोनों के बीच-क और इन दोनों के बीच का कीध और इन डोनों के बीच का यह, पूर्स ना, आजा हो सबक्राव है, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह से 1 by 4 को आपको 6.3 mm भी लिखा हुआ हो सकता है, यह सब भी लिखा हुआ हो सकता है, यह से 3 by 4 इतना mm हो गया, 19 mm, ऐसा भी लिखा हो सकता है, आज कल लगोने लगा है, लेकिन यूनिवर्स ज्यादा तर इसको इंचेज में ही मेजर किया हो गया है, तो आपके लिखा लिखा क्लिए लिख हे सकता है, और यह से जाता है, लिखा हाई गया ने सकता है यह नैट नुकुदध से कूल सकते हैं यह भी 30 म का सॉकेट है भी 2 सब्सक्राइब लेकिन नोटिस करेंगे कि जो इसका एश्कुदा कि छोटा है धेकिन वन वाइग फitating करें rooms class और इसका square drive बड़ा है, यह half inch square drive, आप देख सेते हैं, यह बड़ा है, आगे से socket एक ही है, लेकिन square drive अलग अलग है, तो यह भी ध्यान देना है, अगर यह 1 by 4 inch square drive का है, तो socket भी ऐसा चाहिए है, अगर यह half का है, तो half का socket चाहिए, अगर हम 1 by 4 में चाहेंगे, कि हाप का socket ही है, तो नहीं लगेगा, तो यह चीज़े है, यह हम आगे भी समझते हैं, कि ऐसा क्यों है, यह हम को एक्क्वल में इसको कौन सा देना चाहिए, इस case में हम दोनों ही दे सकते हैं, साथ में हमें इसको handle देना पड़ेगा, चाहे रंचेट हो या T handle हो, या भुमाने इसको hexagonal socket है, 6 point जिसको hexagonal socket भी बोलते हैं, जो यहां पर देख सकते रीचे हैं, और 12 point जिसको क्या रहते हैं, यह hexagonal socket होता है, और या इसको y hex socket भी बोलते हैं, इस दोनों में ऐसे, अगर मानने जिए, यह एक example ले ले लेता हूं, कि अगर मानने के चलिए, कि यह भी 20 mm का है, और इसका head भी 20 mm का है, तो क्या मैं 20 mm के nut को बोलते हैं, इसको दे सकता हूं, दोनों को ही दे सकता हूं, अच्छा कौन सा रहेगा, तो situation के साब से, दोनों अपने आप में ठीक है, अच्छा रहेगा, इन दोनों में फ़रक क्या होता है, कि जब आप इसके बारे हम डिट होता है, बोडी के साथ, जो nut world के साथ, ये 6 जगा टच होता है, और इसको घुमाने के लिए एक बड़े अंगल की जरुवत होती है, ठीक है, बोल सकते हैं, कि 6 टुकड़ा हो गया, 6 चक्छा तेस, यानि 60 degree अंगल होता है, इस तेस रहेगा, तभी इस nut को घुमा के खोल सकत होता है, लेकिन इसकी केस में क्या होता है, कि टच पॉइंट बड़े आता है, 12 टच पॉइंट आ जाते हैं, 6 की जगा पे है, और इसको घुमाने के लिए, क्या है कि 3-6 degree टोटल होता है, हमें इसको घुमाने के लिए सिर्फ 30 degree का ही space चाहिए, तो ये चीज होती है, तो यह यही फड़क है, कि इसको टच पॉइंट जादा है, अगर आपको ज़्यादा है, तो यह कर सकते हैं, और नहीं तो यह भी दे सकते हैं, कई केसे में 6 को प्रेफर करते हैं, कि उनको लगता है, स्लिफ नहीं होगा, तो 6 में पोर्स जादा लगाना पड़ता है, एक ही चाला सतते हैं, यह करा हैं, इसकी जो लेंथ है कितनी है, जैसे हिरे ब्हुना, जो फॉफे नॉर्मली सोकट टेर इंथ व मतलग 50 mm से कम की सोकट होता है, जैसे हिस की बोलते है लेंथ हो गया, यह सबसकत कर अधर को अधर सबस और यह आपका एक्जा विडियो का होने वाला है यह तोटल जो पर रहें होगा है पर देखेंगे कि यह जो पार्ट है और यह पार्ट है इसके पीछे बना हुआ है इसके पीछे डिया हुआ है इसके पीछे स्कॉाइट ड्राइब है और यह इस तरीके से अटेच होगा है इसके बाद क्या है कि यह जो देखें यह क्या स्कॉाइट ड्राइब है यह जितने का स्कॉाइट ड्राइब होगा यह जितने का स्कॉाइट ड्राइब होगा उतने का यह भी स्कॉाइट ड्राइब होना चीए तभी आपसा फिट होगा इस तरीके से और इसको समझ लेते हैं जासे जिस जासे स्क्वार्ट का स्क्वार्ट्राइब होता है 1 by 4 3 by 8 1 by 2 3 by 4 1 inch उसी तरीके से रैचेट्स का स्क्वार्ट्राइब होता है जितने स्क्वार्ट्राइब की स्क्वार्ट्राइब की स्क्वार्ट्राइब होता है उतने ही स्क्वार्ट्राइब का ये रैचेट का अगर 30 में कोई वीडियो अप्लोड करोगा मैं रैचेट को पर कम्प्लीट 30 में से पहले भी कर सकता हूं 30 में दो जाने कि अगर बात देख रहे हैं तो आपको यह वीडियो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के लिंक में इसके बाद एक एक जामपल ले लेते हैं इतना हमने समझ लिया स्क्वाइट राइव वाइंट डीप सोकेट और और हमने यह समझ लिया कि जो कि उसका स्क्वाइट राइव क्या होता है आगे बढ़ते हैं देख मान के चलिए कि 17 mm का एक नट बोल्ट है जिसका यह वाला पार्ट 17 mm का है और इधर वाला पार्ट भी 17 mm का है जैनरल दोनों सेव हैं एक्जामपल मुझे इसको खोलना है ठीक है इसको खोलना है इसको खोलना है यह सौकेट लगा के तो कौन सा बाल वाल पार्ट 17 mm का देना चाहिए त supported गरा उम पूल वाला वी वाला भी सको खोलğ है और 12 सौकेट का हूँच चैड़ान है unbound twice 8 mm नहीं हाँ करें जैसे एक्जामपल अगर हमें दो लोगों के साथ ड्राइव करना थो बाइक डिफाइन स्कूठी डिफाइन इस अगर साइकल पर लोग जाते हैं लेकिन अगर मालने चार लोगों के साथ जाना तो हमारे लिए हमें कार चाहिए, अगर 6 लोगों के लिए चाहिए तो 6 सीटर कार चाहिए, अगर मुझे 10 के 12 लोगों के लिए जाना है तो मिनी बस चाहिए, अच्छा, इसमें एक और चीज है, अगर 12 लोगों को जाना है तो बस में भी ले जा सकते हैं, मिनी बस में भी ले लेकिन अगर 30 लोगों को ले जाना है तो बस में ही ले जाना पड़ेगा, बिनी बस में नहीं जाएगा, तो उसी तरीके से कुछ यहां पर भी कॉंसेट बनता है, आप देखोगे जो यह जो 1 x 4 inch square drive है, ठीक है, इसके sockets जनरली 3.2 से 14 mm तक जाता है, तो 15 mm पर किसी को nut खोलना हो, जैसी 17 mm है तो हम यह 1 x 4 square drive का नहीं दे सकते हैं, मार्केट में हमें इसका sockets ही नहीं मिलेगा पहले बाद, ठीक है, यह sockets के यहां पर detail लेकिए उपर और यहां पर square driver है, उसके बाद, पांद के चलिए अगर 3 y 8 square drive है, तो हमें सारे 5 से लेके, चोगी 7 तक का sockets है, अगर 3 y 8 square drive में खूल सकता है, एक तो कोई सा भी पूल का दे तो, 6 पूल या 12 पूल उससे, और यह 3 y 8 square drive का भी हम दे सकते हैं, क्योंकि इस range में आ जाता है, ठीक है, अब यह देखेगा, उसी तरीके से अगर आप देखते हैं, पहले रेंज समझ लेते हैं, उसी तरह से देखिए अगर 5 inch square drive में, अगर हम 8 mm से लेके 36 mm तक के nut world खोल सकते हैं, 3 y 4 में हम 19 से लेके 60 mm के भोल सकते हैं, और 1 inch square drive में 36 से लेके 58 mm के, हम nut world खोल सकते हैं, ज्यादा तर 80% केसे में, नॉर्मल इंडस्टी में, ऐसी साइज के sockets यूज होते हैं, ज़री 1 inch तक ही रहता है, 1 inch से चाह तो कॉंसर्ट समय सही ही लगेगा, तो अभी इससे दिखाता हूं जैसे, कि यह 17 mm का खोल ला है मुझे, तो मैं इसमें दे सकता हूं, क्योंकि इसके बीच में 17 mm आएगा, तो मैं 3 y 18 inch square drive का 6 या 12 कोल का मैं socket से दे सकता हूं, जो इसको खोल देगा, या 17 mm तो यहां भी आता ह इसमें आप खरीदना है, तो जनरली छोटे component सस्ते पढ़ते हैं, तो smaller square drive में चले आएगे, आपका torque बहुत हाड ही होता है, तो आप कोशिश करिए कि 1.5 inch square drive में लेजए क्योंकि उसकी capacity जादा होती है, अचाहे, इसमें देखना है कि कौन सा based होगा, कौन सा based होगा, कौन सा देना है, अगर मुझे best performance देना चाहिए, तो कौन सा देना है, अगर पैसे की बात हम ना करें, इसम की बात ना करें, तो मेरा यहां का recommendation है, कि ठोड़ा higher में चले जाने से बेटर है, और दूसरी चीज है कि वो जो point है, वो देखिए, किस तरफ जादा जुका हो, वैसे 17 mm है, 17 mm या चोड़ी 7 mm तक का यह करेगा, लेकिन यहां पे 36 तक का करता है, तो बेटर है कि इस वाले half inch square drive में दे दे देंगे, तो जादा बेतर होगा, बाकि आप इसमें भी दे सकते हैं, इसमें भी दे सकते हैं, एक और चीज है, half inch square drive सबसे ज्यादा रहन है तो इसका अगर हम क अगर हम नहीं दे सकते हैं, क्योंकि यह 19 से ही सुरू होता है, तो यह पूरी कहानी है, कि जब भी कोई आपको कोई लेने आएगा, तो आप इसको square drive कैसे पूछेंगे, क्या square drive का range है, यहां से आप में इसको screen shot ले सकते हैं, मैं इसको जो पूरा सा कचला करकर रखा हुआ, इसको मैं मिटा देता हूँ, ठीक है, तो हम गया करेंगे, अब इसका screen shot में लेकर दे सकते हैं, इस range में कौन सा socket देना रहेगा, तो यहां से आप पता करके दे सकते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आपने लेकिन कही बारी देखा होगा, कि जनरली वीडियो यहां पे खत होगा, तो जिसका EP2, EP2 लिखा रहेगा, और description में लिंक भी मिल जाएगा, अगर तीस तारी के बारी वीडियो अब देख रहे हैं, तो इस सब सोकेट के बारे में जानें के, कितने टाइप के socket होते हैं, वोती सब सेम ही है, स्क्वाइट राइव वही होगा, हाग इंची या जानेंगे, कि जो, आपने इस टाइप के socket भी देखे होंगे, screw भी drive socket है, आगे से screw है, पीछे से drive लग का socket होते हैं, तो ये सब चीजे भी हमारे पास, इसका भी अलग वीडियो में अप्लोड कर दोगा, episode 3 में, EP3 में, और साथ मेरे chat handle का EP4, तो आप ज़रूर देखिए कौ आप लगा दो, dislike करिये, कुछ advice देना है, कहीं पर मेरे से ललती हो गई, तो आप उपरेक्ट कर सकते हैं, thank you so much, bye bye